दिल्ली एन्सियार वेस्ट यूपी समेत पूरे भारत से पहुँचे श्रद्धालू आज शुक्रवार को शिवरात्री पर शिव मंदिरों में भक्तों का सैलाब उमड पड़ा जिले के सभी शिव मंदिरों में हरहर महादेव के जैगोश के साथ श्रद्धालू ने शिवलिंग पर जलाभिशे कर पूजा अर्चना की इस मौके पर भव्य मेले का भी आयोजन किया गया श्रद्धालूओं की भीड को देखते हुए मंदिर परिसर तथा आसपास के इलाकों में सुरक्षा की तगड़ी व्यवस्था है लोगों की भीड को देखते हुए शिव मंदरों के आसपास पुलीस के जवान तैनात है बाकपत के पुरा महादेव मंदर में जलाभिशेक करने के लिए दिल्ली, गाजियाबाद, नौइडा, हरियाना, उत्तराखंड, उडीसा, मुजफरनगर, सहारनपुर, मेरट और बुलंदशेर समेत आसपास के इलाकों के अलावा पूरे भारत से आए लाखों जलाभिशेक कर रहे हैं। आए देखते हैं बाकपत ब्यूरो से समवाददाता अमिच शर्मा और प्रदीप यादव की खास रिपोर्ट। जह है उनकी डगर रही है फिर भी जह है उनका मन नहीं अट और भगवान आश्युकोष का अभिशेक करने के लिए पहुचा हैं। अभी कितना उम्मीद है। जाहें दस बज्जा हो सदात के। आठ दिन से बतार है कि हर्दवार से चले हुँ है और है देखिए यूटी है बच्ची है पेटा क्या नाम है। कावड लेके आया हुँ हाँ जी कहां के रहने वाले मुझा फन अगर के कितने किलोमेटर की यात रहे किला है। क्या सोचके कावड लाए हुँ है। आपका नाम क्या है। क्या नाम है। क्या सोचके कावड लाए हुँ है। बोले नाथ पर जल चड़ाने के लिए। कुछ नहीं सोचा। देके बहुत सारे शिव बगत है। उनके अपने अपनी मनों कामना है। अपनी अपनी इच्छाएं है। किसी अलग-अलग आस्था को लेकर वो जो है यहां जल चड़ाने के लिए बच्चे बुड़े और जो है जवान यूवक प्रोच है। इससे क्या नाम हुआ है। अरिजनीश कुमार है। कहा के रहने बड़ा है। हर दौर के। हर दौर के। काभी टैम से आरे तीस साल से आरे लगए। तीस साल से यहां। हर दौर से जो फुट जहां लोग बाग जल लेने के लिए जाते हैं। वहां से स्विभग जो है जल लेकर यहां पुरा महदेव मंदिर पहुंचे हैं। और अपने जो है लाइन में आप देख सकते हैं।